हिंदू धर्म में कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि को भाई दूज मनाया जाता है। इस दिन बहनें अपने भाइयों की लंबी उम्र और सुख सौभाग्य की कामना करते हुए उन्हें तिलक लगाती हैं। भाई दूज पर भाई को टीका लगाने का खास महत्व है। इस दिन बहनें रोली और अक्षत लगाकर अपने भाइयों को तिलक करती हैं और उनकी लंबी उम्र और सुखी जीवन की कामना करती हैं। वहीं भाई अपनी बहनों का आशीर्वाद लेकर उनकी जीवन भर रक्षा करने का वचन देता है। इस साल भाई दूज की सही डेट को लेकर लोगों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। ऐसे में आइए जानते हैं कि इस साल 2023 में भाई दूज की सही तिथि, शुभ मुहूर्त, महत्व और तिलक के नियम। पंचांग के अनुसार इस साल कार्तिक माह शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि का आरंभ 14 नवंबर को दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर हुआ और 15 नवंबर को रात एक बजकर सैतालीस मिनट पर समाप्त होगा। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार 15 नवंबर को भाई दूज मनाया जाएगा। इस बार 14 नवंबर को दोपहर 12 बजे के बाद भाई को तिलक लगा सकते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार 14 नवंबर को दोपहर एक बजकर बारह मिनट से लेकर तीन बजकर पंद्रह मिनट तक भाई को टीका लगाने का शुभ मुहूर्त रहेगा। वहीं 15 नवंबर को सुबह दस बजकर चालीस मिनट से लेकर दोपहर 12 बजे तक भाई को तिलक लगाने का शुभ मुहूर्त बन रहा है। भाई दूज के दिन भाई को पूर्व या उत्तर दिशा में खड़ा करके रोली और अक्षत का टीका लगाएं। तिलक लगाते समय भाई के सर पर रुमाल या कोई कपड़ा जरूर रख दें। बहनें जब तिलक लगा चुकी हों तो भाइयों को बहनों का चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। मान्यता है कि बहनों को भाई दूज के दिन तिलक करने से पहले भोजन नहीं ग्रहण करना चाहिए। हिंदू धर्म में भाई दूज के पर्व को भाई बहनों के बीच प्रेम का प्रतीक माना जाता है। इस दिन बहनें अपने भाई को अक्षत और चंदन का तिलक लगाती हैं। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन यमराज और यमुना जी की पूजा करने से जातक के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं।